हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आशुतोष मिश्रा और आप लोगों का यूट्यूब चैनल ADVENT EDU में बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो सीरीज में हम लोग कक्षा 12 के जो छात्र छात्राएं हैं उनका फिजिक्स का इसमें क्लास चल रहा है, फिजिक्स का सीरीज चल रहा है। और इस सीरीज का जो पहला क्लास हुआ था उस क्लास में हम लोगों ने सीखा था कि वैद्युत आवेश क्या चीज़ होता है और उसके बाद हम लोगों ने सीखा था कि आवेश कितने प्रकार के होते हैं और फिर उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में हम लोगों ने जाना था। और हम लोगों ने ये सीखा था कि वैद्युत आवेश क्या चीज़ होता है। तो आप लोगों को याद होगा कि उस क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि वैद्युत आवेश किसी भी वस्तु, द्रव्य या पदार्थ का एक गुण है और ये गुण करता क्या है, ये गुण उन वस्तुओं को आकर्षण या प्रतिकर्षण बल की अनुभूति कराता है। अर्थात कि अगर दो वस्तुएं हैं और ये दोनों वस्तुएं मान लीजिए अगर सजातीय हैं, सजातीय होने का अभिप्राय ये है कि ये दोनों ही समान आवेश में है। मान लीजिए ये वस्तु माइनस यानी कि ऋणात्मक आवेश में है और ये वस्तु धनात्मक आवेश में है, तो जब विपरीत आवेश होते हैं, ये विपरीत आवेश की स्थिति है। और सजातीय आवेश की स्थिति में क्या होता है कि दोनों ही वस्तुओं पर समान आवेश होता है, यानी कि अगर इस पर ऋणात्मक आवेश है तो इस पर भी ऋणात्मक आवेश होना चाहिए। ऐसी स्थिति में वो सजातीय आवेश कहलाते हैं। और जरूरी नहीं है कि उस पर ऋणात्मक आवेश ही हो, धनात्मक आवेश भी हो सकता है। यानी कि दो वस्तुएं हों और दोनों ही वस्तुएं आपस में क्या हों, धनात्मक आवेश की स्थिति में हों, यानी कि उस पर धनात्मक आवेश हों। तो जब दो पदार्थों में समान आवेश होता है, या तो ऋणात्मक ऋणात्मक आवेश हो या फिर धनात्मक धनात्मक आवेश हो, तो ऐसी स्थिति में हम उन वस्तुओं या द्रव्यों को हम सजातीय आवेश से युक्त कहते हैं। और यदि दोनों वस्तुओं पर विपरीत आवेश हैं, यानी कि एक वस्तु पर ऋणात्मक आवेश है और दूसरी वस्तु पर धनात्मक आवेश है, तो ऐसी स्थिति में हम उनको विपरीत आवेश युक्त कहते हैं। तो जब वस्तुएं विपरीत आवेश से युक्त होती हैं, यानी कि विजातीय आवेश होते हैं, तो ऐसी कंडीशन में दोनों के बीच एक आकर्षण बल लगता है, यानी कि आकर्षण बल कार्य करता है। और अगर वस्तुएं सजातीय आवेश की स्थिति में हैं, अर्थात या तो दोनों वस्तुओं में ऋण आवेश हैं या फिर दोनों वस्तुओं में धन आवेश हैं, तो ऐसी स्थिति में दोनों के बीच फोर्स ऑफ रिपल्सन यानी कि प्रतिकर्षण बल कार्य करता है। इन सब चीज़ों के बारे में हम लोगों ने पिछले क्लास में देखा था और ये जाना था कि आवेश दो प्रकार के होते हैं, धन आवेश और ऋण आवेश। उसके बाद हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में जाना था और अब आज की क्लास में हम इसके आगे चलेंगे और जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है वो है हमारा इलेक्-, इलेक्ट्रॉन सिद्धांत। तो इलेक्ट्रॉन सिद्धांत होता क्या है, इसके बारे में जान लिया जाए। इलेक्ट्रॉन सिद्धांत बेसिकली इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड है। इस सिद्धांत में ये कहा जाता है कि कोई भी वस्तु, किसी भी वस्तु का आवेशित होना या आवेशित होना, चाहे वो धनात्मक आवेश से युक्त हो चाहे वो ऋणात्मक आवेश से युक्त हो, यानी कि कोई वस्तु धनात्मक हो जा रही है या फिर ऋणात्मक हो जा रही है, इसका एकमात्र कारण इलेक्ट्रॉन है। बेसिकली इसी को इलेक्ट्रॉन सिद्धांत कहा जाता है। अब नोट्स के रूप में आप कैसे लिखेंगे तो वो मैं दे रहा हूं, इस तरीके से आपको नोट्स के रूप में लिखना है। इलेक्ट्रॉन सिद्धांत, इलेक्ट्रॉन सिद्धांत क्या होते हैं? आवेश वाहकों की परिकल्पना का आधुनिक रूप इलेक्ट्रॉन सिद्धांत है। इसके अनुसार प्रत्येक पदार्थ परमाणुओं से मिलकर बना है, जिसके बीच के भारी भाग को नाभिक कहते हैं। नाभिक प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन नामक कणों से मिलकर बना होता है। प्रोटॉन धनावेशित व न्यूट्रॉन आवेशहीन होता है, जिसके कारण नाभिक धनावेशित होता है तथा इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित होता है व नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता रहता है। परमाणु में इलेक्ट्रॉनों व प्रोटॉनों की संख्या समान होने के कारण परमाणु विद्युत उदासीन होता है। किसी वस्तु का धनावेशित या ऋणावेशित होना क्रमशः उसके परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों की कमी या अधिकता को प्रदर्शित करता है। और इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि किसी वस्तु के वैद्युतीकरण के लिए इलेक्ट्रॉन ही उत्तरदायी है, न कि प्रोटॉन, क्योंकि प्रोटॉन को नाभिक से हटाना सुगम नहीं है। अब आइए इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लिया जाए। तो इलेक्ट्रॉन सिद्धांत क्या कहता है कि कोई भी वस्तु या पदार्थ अगर आवेशित होती है तो उसका कारण इलेक्ट्रॉन है। अब वो वस्तु आपकी धनावेशित हो सकती है या फिर ऋणावेशित हो सकती है। अब इसका रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि ये जैसे आपका एक नाभिक है और इस नाभिक के अंदर ही आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाम के कण पाए जाते हैं और इलेक्ट्रॉन इसके बाहरी कक्षाओं में, अपनी अपनी कक्षाओं में वो चक्कर लगाते रहते हैं अलग-अलग कक्षाओं में, क्योंकि हर इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा अलग-अलग होती है, इसलिए उनके चक्रण की जो कक्षाएँ होती हैं, जिन कक्षाओं में वो चक्रण करती हैं, वो कक्षाएँ भी अलग-अलग होती हैं ऊर्जा के अनुसार, जिनको हम केमिस्ट्री में हम के एल एम एन इन सब ऑर्बिटल्स में, इन सब शेल्स में हम डिवाइड कर देते हैं ऊर्जा के अनुसार। अब क्या होता है कि आप देख रहे हैं कि प्रोटॉन नाभिक के अंदर है और इलेक्ट्रॉन अपनी अपनी कक्षाओं में चक्कर लगा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि किस कण को, क्योंकि ये पूरा का पूरा सिस्टम एक हमारा क्या है, परमाणु है, और परमाणु के बाहरी कक्षाओं में परमाणु के अंदर जो नाभिक है उस नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है और बाहरी कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन गति कर रहे हैं। तो अगर इन तीन कणों में से किसी कण को अगर निकालना हो तो आपको क्या लगता है कौन सा कण निकालना ज़्यादा आसान होगा? ज़्यादा आसान उसी स्थिति में होगा जिस कण की ऊर्जा कम होगी या जिस कण को निकालने के लिए हमें कम ऊर्जा का प्रयोग करना पड़ेगा। तो जाहिर बात है कि जो कण बाहर अर्थात इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को निकालना ज़्यादा आसान होगा क्योंकि उसको कम ऊर्जा दे करके ही इसको निकाला जा सकता है। लेकिन प्रोटॉन आप देख रहे हैं कि ये कई दरवाजों के अंदर हैं। जो चीज़ कई दरवाजों के अंदर है तो उसको निकालना उतना ही, उतनी ही एक जटिल प्रक्रिया है। तो इसलिए प्रोटॉन का नाभिक से निकालना एक जटिल प्रक्रिया है और इलेक्ट्रॉन का परमाणु से निकालना एक सुगम प्रक्रिया है। तो इलेक्ट्रॉन को निकालना सुगम है, इसीलिए आवेशों के निर्धारण में या वस्तुओं के आवेशित होने में इलेक्ट्रॉन ही एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आप लोग जानते हैं कि परमाणु में, परमाणु की अवस्था में इलेक्ट्रॉनों की संख्या और प्रोटॉनों की संख्या आपस में बराबर होती है, अर्थात जितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने ही प्रोटॉन्स होंगे, या फिर आप कह सकते हैं कि जितने प्रोटॉन्स होंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन्स होंगे। मान लीजिए ये दो वस्तुएँ हैं और ये वस्तुएँ हैं या फिर तत्व आप मान सकते हैं, तो ऐसी, और ये परमाणु की अवस्था में है, तो परमाणु की अवस्था में क्या होगा, इनमें इलेक्ट्रॉनों और प्रोटॉनों की संख्या आपस में क्या होगी, बराबर होगी। तो यहाँ पे ये परमाणु की अवस्था में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन आपस में बराबर हैं। लेकिन जब हम इलेक्ट्रॉन को अगर निकाल लें, अगर हम इलेक्ट्रॉन को निकाल लेते हैं तो जाहिर सी बात है कि प्रोटॉनों की संख्या इलेक्ट्रॉनों की तुलना में अधिक हो जाएगी, है कि नहीं। जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए कि परमाणु की अवस्था में इस समय इसमें 10 प्रोटॉन्स हैं तो 10 ही इलेक्ट्रॉन्स होंगे। लेकिन अगर हम किस, किसी विधि द्वारा इसमें से 10 इलेक्ट-, 10 इलेक्ट्रॉनों में से 2 इलेक्ट्रॉनों को अगर हम निकाल लेते हैं तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या घट जाएगी। जब इसमें से 2 इलेक्ट्रॉन निकल गए तो यहाँ अब कितने इलेक्ट्रॉन बचेंगे, तो अब इस पर प्रोटॉन की संख्या में तो कोई कमी या अधिकता आएगी नहीं, तो प्रोटॉनों की संख्या 10 ही बनी रहेगी, लेकिन इलेक्ट्रॉनों की संख्या घट जाएगी। कितनी घट जाएगी, 2 अंक कम हो जाएगी, क्योंकि पहले 10 इलेक्ट्रॉन थे और 2 इलेक्ट्रॉन निकल गए तो अब कितने बचेंगे, 8 इलेक्ट्रॉन बचेंगे। अब हम ये जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन ऋण आवेशित कण होता है और प्रोटॉन धन आवेशित कण होता है। तो आप देख रहे हैं कि धन कणों की संख्या ज़्यादा है, धन कण यानी कि प्रोटॉनों की संख्या 10 है और ऋण कण यानी कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या 8 है। तो धन कणों की संख्या ज़्यादा है कि ऋण कणों की संख्या ज़्यादा है? तो आप देख रहे हैं कि धन कणों की संख्या ज़्यादा है। तो जब धन कणों की संख्या ज़्यादा है तो निश्चित रूप से अब इस परमाणु पर अब इसके धन आवेश का प्रभाव होगा और अब ये परमाणु परमाणु न रह करके अब ये आयन का रूप ले लेगा। तो जब भी परमाणु आयन का रूप लेते हैं तो ये तभी लेते हैं जब इलेक्ट्रॉनों की, की संख्या में कमी या फिर अधिकता हो। तो चूंकि यहाँ पे कमी आई है तो कमी आने की वजह से प्रोटॉनों की संख्या बढ़ गई, जिसकी वजह से धन कणों की संख्या बढ़ बढ़ गई और इस पर धन आवेश आ गया, अर्थात ये परमाणु धन आयन में बदल गया। इसी के विपरीत अगर हम ये कहें कि कोई परमाणु है जिसमें से पहले इसमें 10 प्रोटॉन थे और 10 ही इलेक्ट्रॉन थे, तो अब हम इसमें इलेक्ट्रॉन निकाल नहीं रहे हैं बल्कि बाहर से इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं। तो अगर हम बाहर से इलेक्ट्रॉन इसमें दे देते हैं, मान लीजिए कि हमने 3 इलेक्ट्रॉन दे दिया इसको, जब इसको हमने 3 इलेक्ट्रॉन दे दिया तो अब इसमें प्रोटॉन संख्या 10 ही बनी रहेगी, लेकिन इलेक्ट्रॉनों की संख्या में 3 की वृद्धि हो जाएगी, अर्थात अब इसमें 13 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो 13 इलेक्ट्रॉन हो जाने की वजह से अब हम ये देख रहे हैं कि प्रोटॉनों की संख्या घट गई लेकिन इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ गई। तो इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित कण होता है, जिसकी वजह से इस पर ऋण आवेश आ गया, अर्थात अब ये परमाणु ऋण आयन में परिवर्तित हो गया। तो ये निगेटिवली चार्ज्ड आयन हो गया, यानी कि निगेटिव आयन हो गया हमारा, तो ये निगेटिव हमारा आयन बन गया। तो इस प्रकार से हम लोगों ने ये देखा कि इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के द्वारा ही कोई द्रव्य या परमाणु आवेश युक्त हो जाता है, वो चाहे धनावेश युक्त हो जाए या फिर ऋण आवेश युक्त हो जाए। इन धनावेश होना या फिर ऋणावेशित होना इनका एकमात्र कारण है इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण। तो इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के द्वारा परमाणु का ऋण आयन या धन आयन में परिवर्तित हो जाना ही इलेक्ट्रॉन सिद्धांत कहलाता है। तो आज के क्लास में हम लोगों ने ये सीखा कि इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के कारण ही कोई भी द्रव्य या पदार्थ या परमाणु आयनित होता है या आवेशित होता है। अब हम इसके आगे चलेंगे और ये सीखेंगे कि ये जो आवेशित हो जाती है, कोई भी वस्तु या पदार्थ आवेशित हो जाती है, ये कितनी विधियों से हो सकता है। यानी कि अब हम लोग ये सीखेंगे कि आवेशन की कुल कितनी विधियां हैं। तो आवेशन की विधियां, अब हम इसके बारे में सीखेंगे कि आवेशन की विधियां क्या हैं। तो आवेशन की विधियां निम्नवत हैं। तो आवेशन की तीन विधियां हैं और उन तीन विधियों में से जो पहली विधि है वो है प्रेरण द्वारा आवेशन। ठीक है, तो नंबर वन जो है आपका प्रेरण द्वारा आवेशन, तो नंबर वन आपका है, तो नंबर वन है आपका प्रेरण द्वारा आवेशन, ठीक है, प्रेरण द्वारा आवेशन। नंबर टू है आपका घर्षण द्वारा आवेशन। नंबर तीन है चालन द्वारा आवेशन। तो इन तीन विधियों से हम किसी भी वस्तु या पदार्थ को आवेशित कर सकते हैं। नंबर वन प्रेरण द्वारा आवेशन, नंबर टू घर्षण द्वारा आवेशन, नंबर थ्री चालन द्वारा आवेशन। अब इनको हम वन बाय वन स्टडी करेंगे कि आखिर इस प्रक्रिया में होता क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रेरण द्वारा आवेशन की। तो प्रेरण द्वारा आवेशन में क्या होता है कि मान लीजिए दो वस्तुएं हैं, इनको हम एक स्टैंड से दिखा दे रहे हैं कि ये दो वस्तुएं हैं। इस समय ये आवेशित नहीं हैं, ये धात्विक हैं यानी कि चालक पदार्थ हैं दोनों, और इसमें इन पर कोई भी आवेश नहीं है। ये आवेशन के पहले की स्थिति है, तो आवेशन के पहले की स्थिति है अर्थात इस पर कोई भी आवेश नहीं है। लेकिन जब हम इस पर कोई अन्य आवेशित वस्तु, मान लीजिए वो धनावेशित है, इस वस्तु को जब हम लेके जाते हैं इनके समीप, तो होता क्या है कि ये जो पदार्थ हैं ये विपरीत आवेशित हो जाते हैं। क्योंकि ये धन शीर्ष है, ये धन शीर्ष है, तो इसके सम्मुख ये जो पृष्ठ है ये इसके विपरीत रूप से आवेशित हो जाएगा, अर्थात ये धन आवेशित है तो ये ऋण आवेशित हो जाता है, और ये सभी आवेश इसके सतह पे इकट्ठे हो जाते हैं, एक तरह से ध्रुवीय रूप जैसा ले लेते हैं। तो ये धन आवेशित वस्तु को जब हम इसके समीप ले जाते हैं तो इसका यह सतह ऋण आवेशित हो जाता है, और इसी के जस्ट विपरीत, ध्यान रखिएगा ये दोनों वस्तुओं को अगर इसको हम सटा दें, इसमें हम टच करा देते हैं, अर्थात इस स्थिति में हो जाए, ये दोनों ही धात्विक वस्तुएं या चालक वस्तुएं आपस में एक दूसरे को टच कर रही हैं। तो जब हम इस पर कोई भी धन आवेशित वस्तु जब हम लेके जाते हैं इसके समीप, तो इसका यह पृष्ठ ऋण आवेशित हो जाता है, परंतु इस गोले का ये पृष्ठ विपरीत आवेशित हो जाता है, अर्थात धन आवेशित हो जाता है। तो ये जिस कारण के द्वारा यह आवेशन होता है उस कारण को हम कहते हैं प्रेरण। तो ये जो आवेशित हो रही हैं वस्तुएं, ये प्रेरण के कारण आवेशित हो रही हैं। और अगर हम अब इस धन आवेशित वस्तु को अगर हम हटा दें, दूर कर दें, तो ये जो इसकी जो आवेश हैं वो कुछ इस तरीके से व्यवस्थित हो जाते हैं। ये चारों तरफ अपना अपना आवेश व्यवस्थित हो जाते हैं इस तरीके से, धन आवेश इधर हो जाते हैं, यानी कि ये वस्तु जो है आपकी पूरी तरह से धनावेशित हो जाती है और ये आपकी पूरी वस्तु ऋणावेशित हो जाती है। ठीक है, और जब हम ये दूर कर देने पे ऐसा होता है, लेकिन जब हम इन वस्तुओं को पास पास कर दें, पुनः हम इसको समीप कर दें, अब अभी इनके बीच की दूरी ज़्यादा है, अगर हम इनको पुनः पास पास रख देते हैं तो ये फिर से प्रेरित हो जाती हैं और इसका यह पृष्ठ ऋणावेशित हो जाता है और ये पृष्ठ आपका धनावेशित हो जाता है। तो इस प्रकार से जब हम इनको दो विपरीत आवेश से युक्त पदार्थों को जब हम पास ला, लाते हैं तो ऐसी स्थिति में जो आवेश हैं वो इसके सतहों पे इकट्ठे हो जाते हैं और जब दूर कर देते हैं तो ये इनके आवेशों का, इनके चार्जेस का रीडिस्ट्रीब्यूशन हो जाने की वजह से चार्जेस जो है जो हैं पूरी सतह पे फैल जाती हैं इस तरीके से। तो आप लोग जानते हैं कि जो धात्विक पदार्थ होते हैं उन पर आवेश उनके सतह पर विद्यमान होते हैं। तो इस प्रकार से रीडिस्ट्रीब्यूशन हो जाने की वजह से आवेश आपके पुनः वितरित हो जाते हैं और इस प्रकार से हो जाते हैं। लेकिन जब इनको पास पास लाया जाता है तो ये जो सतह है, इनके सतहों पर जो समीपस्थ, समीप की जो सतह है वहाँ पे आवेश इकट्ठे हो जाते हैं। तो ये जो आपने देखा ये है प्रेरण द्वारा आवेशन होने की प्रक्रिया। अब इसको आप नोट्स में कैसे लिखेंगे, तो नोट्स में आप इस तरीके से लिखेंगे, हेडिंग डालिएगा, प्रेरण द्वारा आवेशन। जब दो वस्तुओं को परस्पर रगड़ते हैं तो इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण द्वारा वे आवेशित हो जाती हैं तथा उनमें प्रेरण द्वारा हल्की वस्तुओं को आकर्षित करने का गुण आ जाता है। इस प्रकार प्रेरण द्वारा आवेशन की क्रिया होती है, जैसे संपर्क में रखे दो धात्विक गोलों के पास एक धनावेशित छड़ ले जाने पर गोलों पर आवेशन का उत्पन्न होना। आप यहाँ पे फिगर में देख सकते हैं, इस तरह से आप फिगर भी बना लीजिएगा अपने नोट्स में कि ये जो दो गोले हैं और ये दोनों गोले अभी आवेशित नहीं किए गए हैं, दोनों सटे हुए हैं और इनको आवेशित नहीं किया गया है। अब हम यहाँ पे एक धन आवेशित पदार्थ इनके समीप ला रहे हैं, जिसके वजह से प्रेरण द्वारा इस पर आवेशन होता है और प्रेरण प्रेरण द्वारा आवेशन होने की वजह से इसका यह सतह ऋणावेशित हो जाता है। क्यों ऋणावेशित हो गया? इसलिए ये ऋणावेशित हो गया क्योंकि ये धन आवेशित वस्तु है। इसको हम पास ला रहे हैं तो इसके विपरीत दिशा में वो प्रेरित होता है, तो इस वजह से ये ऋणावेशित हो जाता है और इससे सटा हुआ जो दूसरा गोला है वो धन धनावेशित हो जाता है। और जब हम इसको हटा लेते हैं और इन गोलों को दूर दूर कर देते हैं तो इस प्रकार से चार्जेस उसके पूरी सतह में फैल जाते हैं। यहाँ पे ऋण आवेश पूरी तरह से फैल गया है, यहाँ पे धन आवेश पूरी तरह से फैल फैल गया है। और जब हम इनको फिर से पास लाते हैं लेकिन आवेशित वस्तु हटा लें, आवेशित वस्तु को आपको हटा लेना है, उसे नहीं रखना है, और ऐसी स्थिति में जब इनको हम फिर से पास पास लाते हैं तो ये फिर ये सतह ऋणावेशित हो जाता है और इसका ये समीप वाला सतह धनावेशित हो जाता है, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे फिगर में देखा। तो ये है प्रेरण द्वारा आवेशन होने की प्रक्रिया।
फिर आपकी नेक्स्ट प्रोसेस आती है घर्षण द्वारा आवेशन होने की प्रक्रिया। तो घर्षण द्वारा आवेशित होने की प्रक्रिया में क्या होता है कि जब दो वस्तुओं को हम परस्पर रगड़ते हैं तो रगड़ने के कारण क्या होता है कि वस्तुएँ आवेशित हो जाती हैं। इनको आप देख सकते हैं कि जब हम आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि जब बालों से हम कंघे को रगड़ते हैं तो रगड़ने के बाद जब हम कंघे को किसी छोटे छोटे तिनकों के पास ले जाते हैं तो वो उनको आकर्षित कर लेता है। तो ये जो आवेशन की प्रक्रिया है ये घर्षण के द्वारा उत्पन्न हुई है। तो ये घर्षण के कारण ये यह आवेशन की प्रक्रिया होती है। नंबर टू नंबर टू आपका घर्षण द्वारा हो गया। नंबर थ्री आपका आता है चालन द्वारा आवेशन। अब ये चालन द्वारा आवेशन कैसे होता है? तो इस इस विधि द्वारा चालक को आवेशित किया जा सकता है और चालक पर आवेश की प्रकृति आवेशन क्षण के समान होती है। अर्थात कहने मतलब यह है कि जैसे ये वस्तु है, अभी इस पर कोई भी आवेश नहीं है और ये एक चालक पदार्थ है, तो अगर हम इसके पास हम धन आवेशित वस्तु को लेके जाएँ तो क्या होगा कि अब धन आवेशित वस्तु लेके जाएँ और इसको टच करा दें, तो जब टच करा देंगे तो यह वस्तु भी धन आवेशित हो जाएगी। अब आप सोचेंगे कि अभी कुछ देर पहले हम लोगों ने प्रेरण द्वारा जब आवेशन देख रहे थे तो वहां पे ये वस्तु ऋणावेशित हो जा रही थी। तो आपको ध्यान देना चाहिए कि प्रेरण द्वारा जब हम आवेशन कर रहे थे तो उसमें दो चालक पदार्थ रखे गए थे आसपास और वहां प्रेरण के कारण यह विपरीत आवेश से युक्त हो गया था। लेकिन इसको हम यहाँ पे टच करा दे रहे हैं। टच कराने से क्या होगा कि इसके जो धनावेश हैं वो इसके पूरी बॉडी में फैल जाएंगे। तो इस विधि द्वारा जो आवेशन किया जाता है, वस्तुओं को आवेशित किया जाता है, इस विधि को हम चालन विधि कहते हैं। अर्थात चालन विधि में हम आवेशित वस्तु को टच कराते हैं, जिसकी वजह से जो चालक का, जो वस्तु का आवेश है जिसको हम टच करा रहे हैं, जो टच कराने वाली वस्तु का आवेश है वही आवेश उस वस्तु का हो जाता है। और घर्षण द्वारा आवेशन में हम लोगों ने देखा कि जब वस्तुओं का आपस में रगड़ते हैं तब वो घर्षण के कारण आवेश स्थानांतरित हो जाते हैं और इस प्रकार से जो आवेशन होता है उसको हम घर्षण द्वारा आवेशन कहते हैं। और प्रेरण द्वारा आवेशन में क्या होता है कि जब हम दो चालक पदार्थों के जो कि आसपास रखे गए हैं उनके समीप हम किसी अन्य आवेश को ले जाते हैं तो ये विपरीत प्रकार से आवेशित हो जाती हैं। तो विपरीत प्रकार से जो आवेशित हो जाती हैं इस विधि को हम प्रेरण विधि कहते हैं और घर्षण के द्वारा जो आवेशन होता है उसको हम घर्षण द्वारा आवेशन कहते हैं। और वस्तुओं को, किसी आवेशित वस्तु को किसी दूसरे चालक पदार्थ से टच करा देने के बाद जो आवेशन होता है इसको हम चालन द्वारा आवेशन कहते हैं। तो आज की क्लास में हम लोगों ने आवेशन और उनकी विधियों के बारे में जाना। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में ये जानेंगे कि आखिर वस्तुओं के प्रकार यानी कि पदार्थों के प्रकार कितने होते हैं। तो इसके बारे में हम लोगों हम लोग सीखेंगे। आज के लिए इतना ही।
इस पूरे वीडियो लेक्चर्स को आप चाहें तो डाउनलोड कर कर लीजिए या फिर किसी भी तरीके से जैसे भी आपको सुलभ पड़े आप इसको रिवाइज़ कीजिए और तैयार रखिए। ठीक, नोट्स मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको नोट्स बनाना किस तरीके से है। हालांकि मैंने दिखा दिया है, तो आपको नोट्स बनाना है इस तरीके से। आ, एक मिनट, हम्म, ये आपका इलेक्ट्रॉन सिद्धांत का नोट्स है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप इसी तरीके से नोट्स अपना आगे बढ़ाते रहिए। इलेक्ट्रॉन सिद्धांत आप हेडिंग डालेंगे और उसके बाद इस तरीके से आपको लिखते चले जाना है पूरा कंप्लीट। ठीक है, यहाँ तक आप नोट्स इसका बना लेंगे, फिगर वगैरह एकदम क्लियर बनाइएगा। और उसके बाद इतना नोट करने के बाद फिर आप इसका जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट पेज नंबर थ्री, तो इतना ही नोट्स आप बनाएंगे आप। ठीक, तो आज की क्लास में आप इतना ही नोट्स बनाइएगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में, जिसमें कि हम लोग सीखेंगे कि पदार्थों के प्रकार कितने होते हैं और उनके नोट्स के बारे में देखेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद और आपका दिन शुभ हो। कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी डाउट हो तो आप हमको कमेंट जरूर कीजिएगा, ताकि हम उसको नेक्स्ट वीडियो क्लास में उस कमेंट्स को, उस कमेंट्स का हम रिप्लाई दे सकें और बाकायदा आपके सारे कंफ्यूजन क्लियर कर सकें। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये बातें पूरी आज की टॉपिक समझ में आ गई होगी और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, ऑल द बेस्ट.